क्या उमर के साथ टाइमिंग कम हो जाती है जी यहां दोस्तों इसमें हम बात करेंगे आज किस वीडियो के अंदर और मैं आपका स्वागत करता हूँ अपने यूटूब चैनल प्रोफाउंड जिग्यासा में तो गाइस बात कर रहे हैं आज किस वीडियो के अंदर कि क्या उमर के साथ टाइमिंग कम हो जाती है टाइमिंग से मतलब है यहां पर शिग्र पतन से यानि की वीरे का जल्दी निकल जाना संभोग की टाइमिंग का कम हो जाना जब आप यंग थे या फिर यह कहें कि भाई आपके टाइमिंग काफी थी आप देर तक संभोग कर बाते थे अब क्या है कि अब एज के साथ उमर के साथ क्या हो रहा है कि आपके टाइमिंग कम हो रही है कभी आपने टाटोला है इस बारे में कभी आपने सोचा है कि ऐसा क्यों हो रहा है कारण आपने देखा है कभी जानकारी वाली वीडियो है वो आप तक पहुंचते रहें और कमेंट बॉक्स में जा करके कमेंट करें अगर आपकी कोई परिशानी है साथ ये बैल आकन को प्रेस कर दें ताकि नोटिफिकेशन के जरीए से हमारी वीडियो आपको मिलती रहें और वीडियो को शेयर करें अग उनको टाइमिंग की प्रावलम होती है ऐसा नहीं कि उमर के साथ साथ ही ये परिशानी आती है शीगर पतन की ये उनलोगों को भी हो जाती है इनकी उमर कम है उनके साथ भी ऐसा हो जाता है पहले यहां यह जान लीजिए कि शीगर पतन होता है वीरे का जल्दी निकल जाना स कि यूं हो राएंगा, इस पर हमने कभी बात करी आपने किसी के साथ, वह से लोग हैं भात भी नहीं करते हैं, चिछकते हैं, बताते हैं अपनी प्रेशानी को. दोस्तों देखिए क्या है के सारे करण रहे हैं, उमर की जाथ के हरे हैं, हमारी शारिलिक शक्ती कम होगी तो उसका असर हमारी मरदाना ताकत के उपर भी पड़ता है और साथ-साथ हमारी मांसिक शक्ती भी कमजोर होती है अगर हम अवर आल अपने लाइफ को सही तरह से नहीं जी रहे हैं अब सही तरह से जीने का मतलब क्या है कि वह एक तो हमें अपना जो रूटीन लाइफ है उसको सुधारना होगा ठीक है वह हमें समय पे सोना होगा समय पे उठना होगा अच्छा खान पान हमें करना होगा पॉस्टिक आहार हमें लेने होगे कुछ फिजिकल एक्टिविटीज भी हमें करनी होगी ताकि हम अपने शारिक शक्ति को बढ़ा सकें और जब शारिक शक्ति बढ़ेगी गाईज तो आपकी न जो मरदाना ताकत है वो भी इंप्रूव होगी साथे साथ मानशिक शक्ति भी आपकी बढ़ेगी अब मानशिक शक्ति में कहा है कि उसने समझने की ताकत कम हो जाती है और यादाश कमजोर हो जाती है शारिक शप्ती के अंदर ये होता है कि भी बिमारियां हैं, महुत सारी बिमारियां होती है किसी को शुगर की परिशानी है, किसी को ब्लड पेशर की परिशानी है, किसी को दिल की बिमारी है ये शारिरी कमजोरी आती है, मर्दाना कमजोरी के अंदर क्या आ जाता है कि टाइमिंग का कम हो जाना जियां दोस्तों शीगर पतन हो जाना तो उम्र के हिसाफ से ये चीज होती है हाँ उम्र के हिसाफ से शारी कमजोरी के साथ मर्दाना कमजोरी होती है लेकिन आप उसको अपने तरीके को बदल करके कंट्रोल कर सकते हैं आप अच्छी खान पान का इस्तेमाल करें आप आवेट का सहरा लें आवेट के अंदर जड़ी बूर्ट तों के अंदर वो खजाना है जो आपकी शारिज़िक शक्ति को भी बढ़ाएगा आपकी माथ़िक शक्ति को भी ठीक करेगा और आपकी मरदाना ताक neon भी ठीक करेगा, जियान दोस्तों मरदाना ताकत जिसमें हम बात कर रहे हैं शीगर पतन के बारे में, वीरे के जल्दी निकल जाने पर हम बात कर रहे हैं, जब आप ऐसी जड़ी बूटों करेंगे जो आपके लिंकी मास्वेशों को ताकत देंगी और वीरे को गहड़ा करेंगी वीरे कंदर शुकरानों की संख्या को बढ़ाएंगी तो आपकी टैमिंग की जो प्राबलम है यानि कि जो एज के हिसाफ से टैमिंग आपकी कम हो रही है उसमें आपको विजे प्राप्त होगी और आपकी टैमिंग बढ़ जाएगी आपकी जो मर्दाना कमजोरी है वो मर्दाना ताकत में बढ़ जाएगी देखें उमर के साथ साथ टैमिंग का कम हो जाना या लिंग में तनाव की कम हो जाना इसमें testosterone का बहुँ बढ़ा रोल होता है testosterone जो कि पुरिशों में पाई जाने वाला एक हार्मोन है जिसके secretion की कम होने के वज़े से ये परिशानिया सामने आती है जब आपके अंदर testosterone का जो secretion है वो अच्छे से होगा और testosterone level आपका ठीक रहेगा तो आपके अंदर timing की जो problem है वो भी ठीक हो जाएगी दोस्तो ऐसी जड़ी बूटें आती हैं जिनका इस्तेमाल करके आप अपने testosterone का जो secretion है उसको level बना सकते हैं उसका और कौन सी हैं जैसे कि गोखरू है और horny got weed है इस तरह की काफी जड़ी बूटें आती हैं जो आपके testosterone को बहुत फायदा पहुचाती है तो guys आप आईवेद का सहरा लें आईवेद के अंदर आपके परिशानी का हल है आप अपने परिशानी को ठीक कर सकते हैं काफी तरह की medicine आती है जो की अज़वेद की होती है इसके अंदर काफी सारी जड़ी बूटियों की ताकत है जो आपकी timing की problem जो की उमर के बढ़ने से कम हो रही है उसको ठीक करते हैं और आपकी शारी कमजोरी को भी ठीक करते हैं यानि कि आपको अंदरूनी मजबूती भी देते हैं साथ-साथ मरदाना ताकत भी आपके बढ़ाते हैं और मानसिक शक्ती को भी बढ़ाने में काफी फायदे मन है मैजिस्टी गो कैपसूल जैसे इसका नाम है मैजिस्टी गो तो इसके अंदर वाकिए में मैजिक है और ये मैजिकली आप पे असर करते हैं इनको इस्तेमाल करने का तरीका ये होता है कि एक कैपसूल सुभा में लेना होता है एक कैपसूल शाम में लेना होता है इसके अंदर जो जड़ी बूटियां डाली गई है अगर इसके मैं एक नज़र डालता हूँ तो कुछ जड़ी बूटें बता रहो हाला कि बहुत सारी इसमें तालमा खाना है इसमें कीकर का गोन है, अशुगंदा है, विदारी कंद है इसके अंदर और इसके अंदर मुच रस डाला गया गया है, कीकर का गोन इस्तेमाल किया गया है और इसके अंदर अजवेन का अस्तेमाल किया गया है, सालम मिस्री का अस्तेमाल किया गया है, ताल मकाना का अस्तेमाल किया गया है, इंदर जो शीरी का अस्तेमाल किया गया है, इस तरह से और अन्नेस में जड़ी बूटने डाली गई है, जो आपको शारिक शक्ती, मानसिक शक और कोशिच करिए कि उन चीज़ों को आपने जिंदगे में शामिल करिए तो आपकी जो परेशानी है वो जरूर ठीक हो जाएगी तो गाइस ये थी मेरी आज के वीडियो इस दवा के बारे में ये अपनी प्रावलों को बताने के लिए आप दियेगे नमबर पर बात कर सकते हैं तो दोस्तों ये थी मारी आज की वीडियो एक नए वीडियो के साथ भी मिलेंगे जब तक के लिए गुडबाए